Welcome friends to my YouTube channel PO Guide Tips and Tricks. मैं संजय विश्वास आप सभी का स्वागत करता हूँ इस चैनल पे। आज हम इस वीडियो में देखेंगे नया फाइनेंशियल ईयर 2024 एंड 25 में SCSS अकाउंट में जो 15H या 15G फॉर्म सबमिट होता है, उस फॉर्म सबमिट होने के बाद हम कैसे उसको सिस्टम में फिट करें ताकि जो SCSS अकाउंट है उससे TDS डिडक्ट ना हो। तो वीडियो को एंड तक देखिए। अगर आपको वीडियो पसंद आए, हेल्पफुल लगे, लाइक कीजिए। कोई क्वेरी है तो आप कमेंट करके पूछ सकते हैं। वीडियो कैसे लग रहा है वो भी आप कमेंट करके बोल सकते हैं। एंड सब्सक्राइब कीजिए चैनल को। तो चलिए हम स्टार्ट करते हैं। तो यहाँ पे हम CPA यानी कि काउंटर PA लॉगिन पे यहाँ पे लॉगिन कर लिया है। तो यहाँ पे जो मेनू यहाँ पे हम इन्वोक करेंगे SCSS अकाउंट को 15H या 15G फॉर्म फिट करने के लिए, वो है CSCAM। तो इस मेनू को यहाँ पे हम इन्वोक करेंगे। इसके पहले जो कस्टमर है उसका CIF मॉडिफाइड होना चाहिए, यानी कि अपडेटेड होना चाहिए, तब भी आप यहाँ पे 15G या 15H आप फिट कर सकते हैं। तो यहाँ पे मेनू शॉर्टकट पे हम CSCAM मेनू यहाँ पे टाइप करके गो ऑप्शन पे क्लिक करेंगे। तो यहाँ पे जो 15H या 15G फॉर्म सबमिट होंगे जो हम कलेक्ट करेंगे, उसको हमें अकाउंट लेवल पे मॉडिफिकेशन करना है, CIF लेवल पे हमें कुछ नहीं करना है। तो यहाँ पे हम CSCAM मेनू को यहाँ पे इन्वोक करेंगे। तो देखिए यहाँ पे senior citizen savings account maintenance यहाँ पे ऑप्शन आ गया है। यहाँ पे दो ऑप्शन आपको मिलेंगे, एक फंक्शन एंड अकाउंट आईडी। तो फंक्शन यहाँ पे हम मॉडिफाई करेंगे। तो यहाँ पे जो मॉडिफाई एम ऑप्शन है, तो मॉडि-, एम मॉडिफाई को यहाँ पे हम सिलेक्ट करेंगे। एंड फिर जो अकाउंट नंबर है, जिस अकाउंट, जिस S S C S S account को हम मॉडिफाई करेंगे उस पर 15H या 15G फॉर्म यहाँ पे फिट करेंगे, वो अकाउंट आईडी यहाँ पे टाइप करके हम गो करेंगे। तो यहाँ पे अकाउंट के सारे डिटेल्स यहाँ पे आ जाएंगे। तो यहाँ पे हमें कुछ नहीं करना है, फिर दो, दो फील्ड को चेंज करना है। तो यहाँ पे देखिए टैक्स फॉर्म जो ऑप्शन है, टैक्स फॉर्म यहाँ पे देखिए नान शो हो रहा है, तो ये बाय डिफ़ॉल्ट नान रहता है। एंड उसका टैक्स कैटेगरी भी देखिए यहाँ पे customer deduct, deduction at source है। तो यहाँ पे हम 15H या 15G टाइप कर सकते हैं, नहीं तो यहाँ पे जो सर्चर है सर्चर पे क्लिक करेंगे तो भी ऐसे भी हम सिलेक्ट कर सकते हैं। तो यहाँ पे हम 15G या 15H जो एप्लीकेबल है वो हम सिलेक्ट कर लेंगे। फिर बाहर स्पेस पे हम क्लिक करेंगे या तो टैब कीबोर्ड से प्रेस कर सकते हैं। तो यहाँ पे देखिए टैक्स कैटेगरी नो टैक्स ऑटोमेटिक हो गया है। तो यहाँ पे हम सिलेक्ट भी कर सकते हैं। तो यहाँ पे हम नो टैक्स सिलेक्ट करेंगे एंड फिर अकाउंट पे और कुछ नहीं छेड़खानी नहीं करना है हमें। तो यहाँ पे हम सबमिट पे क्लिक कर देंगे। तो यहाँ पे ये जो अकाउंट है, जो SCSS अकाउंट है, इसमें जो 15H या 15G हम फिट कर रहे हैं उसके इन्फॉर्मेशन यहाँ पे अपडेटेड हो जाएंगे। एंड उसके बाद जो मॉडिफिकेशन हमने किया है उसको सुपरवाइज़र में आपको लॉगिन कर लॉगिन करके यहाँ पे उसको वेरीफाई करना है। तो यहाँ पे हम सुपरवाइज़र में लॉगिन कर लिया है एंड फिर यहाँ पे सेम मेनू यानी कि C S C A M जो मेनू यहाँ पे हम मॉडिफाई करने के टाइम पे यूज़ किए थे, सेम मेनू यहाँ पे हम सुपरवाइज़र में भी यूज़ करेंगे इसको वेरीफाई करने के लिए। तो मेनू शॉर्टकट पे हम यहाँ पे सी एस सी ए एम यहाँ पे टाइप करके गो करेंगे एंड फिर इसको हम वेरीफाई करेंगे। तो हम इसको हम वेरीफाई करेंगे। हम यहाँ पे मेनू शॉर्टकट पे C S C A M menu को यहाँ पे इन्वोक किया है। थोड़ा स्लो है, हम वेट करेंगे इसको आने के लिए। तो आने के बाद इसको हम वेरीफाई करेंगे एंड वेरीफाई होने के बाद ये जो 15H या 15G हम फिट किया है वो कंप्लीट हो जाएंगे। तो देखिए यहाँ पे आ गया है। तो यहाँ पे फंक्शन कोड पे हम फिर यहाँ पे हम वेरीफाई करेंगे। हम मॉडिफाई ऑलरेडी कर लिया है। फिर यहाँ पे हम वेरीफाई सिलेक्ट करेंगे एंड फिर सेम अकाउंट नंबर जिस अकाउंट को हम मॉडिफाई किया है उसको यहाँ पे एंटर करके गो करेंगे एंड फिर जो टैक्स इन्फॉर्मेशन है यहाँ पे देखिए जो टैक्स इन्फॉर्मेशन है उसको हम चेक कर लेंगे एंड टैक्स कैटेगरी भी चेक कर लेंगे एंड फिर इसको सबमिट कर देंगे। तो यहाँ पे जो प्रोसेस है वो कंप्लीट हो जाएंगे। तो यहाँ पे देखिए सक्सेसफुली वेरीफाइड हो जाएंगे एंड SCSS account का टैक्स इन्फॉर्मेशन भी अपडेट हो जाएंगे एंड जो TDS Deduction का मामला होता है वो भी डिडक्ट नहीं होंगे। Thank you friends for watching. अगर आपको वीडियो पसंद आए, हेल्पफुल लगे, इन्फॉर्मेटिव लगे तो लाइक कीजिए। कोई क्वेरी है तो आप कमेंट करके पूछ सकते हैं। वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए एंड ऑल्सो सब्सक्राइब कीजिए चैनल को। अभी के लिए इतना ही, मिलते हैं अगली कोई वीडियो में।